Hello everyone, you all are very very welcome to IITian Explains. IITian Explains में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि गाइज आपने लास्ट टाइम देखा था, मैं आपके पास फुल टेस्ट वन लेके आया था। इस बार मैं आपके पास फुल टेस्ट टू लेके आ गया हूं, जहां पर कंप्लीट सिलेबस से ओरिएंटेड हम क्वेश्चंस को करेंगे और आपको एक कंप्लीट टेस्ट वाली फील आएगी। पहले तो मैंने आपका लास्ट वीडियो का कमेंट देखा, बहुत ही शानदार बच्चों ने कमेंट किए थे। कई बच्चों के कहने थे कि मेरे 25 में सर 15 सही हुए, कईयों कहने 12 सही हुए, कई बच्चों के 20 प्लस भी सही हुए। बहुत बहुत बधाई, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और जिन बच्चों के कम सही हुए थे, डोंट वरी, इस वाले फुल टेस्ट में आप कोशिश कीजिएगा कि आपका ज्यादा से ज्यादा करेक्ट हो। हम आपको इस बार एक गोल देते हैं, गोल लेके चलिए कि आपके 25 क्वेश्चंस में से एटलीस्ट आपके आज 17 टू 18 क्वेश्चन, 17 से 18 सवाल सही होने चाहिए, राइट। आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत फोकस होकर बैठिएगा। ट्रस्ट मी, ये आपके प्रिपरेशन में एक एक्स्ट्रा लेवल ऑफ बूस्ट डालेगा। सो मेक श्योर आप पेन और नोटबुक लेके बैठे हो और इन चीजों को पैरेलली सॉल्व करते जाएं, ठीक है। तो आइए फुल टेस्ट सेकंड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पार्ट टू में हम आ गए हैं, ठीक है। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ अपने यहाँ पे क्या कर रहे होंगे। कंप्लीट सिलेबस है, कंप्लीट ओसी आईओसी, ठीक है। अपने बारे में बता दूं, आप मुझे जानते हो, तकरीबन 10 साल से पढ़ा रहा हूँ, ढाई पौने तीन साल हो गए Unacademy प्लस पर पढ़ाते हुए। एक हजार से ज्यादा प्लस Courses आपको दे दिया है, जिसके ऊपर कमाल की रेटिंग थी। More than sixty to eighty thousand students को मेंटर कर दिया है, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन से बेस्ट टीचिंग अवार्ड मिला है। लास्ट ईयर हमारे 328 स्टूडेंट्स जो सा लास्ट राउंड के काउंसलिंग में आईआईटी में सेलेक्ट हुए थे। More than 1500 student IT plus NIT में सेलेक्ट हुए थे, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन से बेस्ट टीचिंग अवार्ड मिला है। रिसेंटली Unacademy से भी मुझे बेस्ट टीचिंग अवार्ड मिला है, ठीक है। आइए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। ये रहा आपके स्क्रीन पर, पहले सॉल्व कीजिए। लीजिए मैं हट गया, सॉल्व कीजिए पहले खुद से। I hope आपने सॉल्व कर लिया होगा। आप फटाफट आते हैं क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है। देखिए, सो बोला गया है कि जो आपके पास कंपाउंड है टू फोर डाइक्लोरोहेक्सेन, राइट, और बोला गया इसके दो कायरल सेंटर्स हैं, जिसको अपन स्टार से यहां दिखा रहे हैं एज गिवन बिलो। देखिए यहाँ पे दो कायरल सेंटर है, राइट, समझ रहे हो। अच्छा, इसका फिशर प्रोजेक्शन भी आपको गिवन है, एक दो तीन चार, चार तरह के इसके फिशर्स आपको गिवन है। बोला गया कि बताओ pair of stereo isomers that are diastereomers, इसमें से कौन ऐसे जोड़े हैं जो कि डायस्टीरियोमर्स हैं। ग्रेट, तो ये रहा आपके पास कंपाउंड, ये रहे इसके चार अलग अलग फिशर्स और रिलेशंस आपको ढूंढना है डायस्टीरियोमर्स का। सिंपल सा स्टीरियो आइसोमेरिज्म का सवाल है। स्टीरियो के बहुत सारे क्वेश्चंस आपने 2019, 2020 और 2021 के JEE Mains में भी देख रखे हैं। देखिए सबसे पहली बात तो यहाँ पे सीएल, यहाँ पे सीएल है, जस्ट इसका मिरर इमेज यहाँ पे सीएल, यहाँ पे सीएल लगाया गया है, ठीक है। उसी तरीके से आप देखिए यहाँ पे सीएल, यहाँ पर एच है, इसका मिरर इमेज सीएल और एच लगाया गया है। तो अगर मैं यहाँ पे मिरर डाल देता हूं तो ये इनांशियोमर्स के जैसे दिख रहे हैं, यहां पर मैं मिरर डाल देता हूं तो ये भी इनांशियोमर्स के जैसे दिख रहे हैं। पर क्वेश्चन ये है कि आपको डायस्टेरोमर्स बताना है। बेटा डायस्टेरोमर्स उनको बोलते हैं जो ना तो एक दूसरे के मिरर इमेज होते हैं, ना ही एक दूसरे पर सुपर इंपोज किए जा सकें। तो अब देखिए ये ये तो इनांशियोमर्स है, ये ये इनांशियोमर्स है, पर एक और तीन को देखिए दोनों में कोई रिलेशन नहीं है, सी एल सी एल है, इधर देखिए सी एल एच है, तो ना तो एक और तीन एक दूसरे का मिरर इमेज है, ना ही एक दूसरे पर सुपर इंपोज किया जा सकता है। तो हम इसको क्या बोलेंगे, डायस्टेरोमर्स। तो एक तीन हो गया। उसी तरीके से एक चार में भी देखिए तो एक तीन एक चार, सिमिलरली इधर से आइए दो तीन और दो चार, तो एक तीन एक चार दो तीन दो चार, ये ना तो एक दूसरे के मिरर इमेज है, ना ही एक दूसरे पर सुपर इंपोज किए जा सकते हैं। तो इस तरह के कंपाउंड को डायस्टेरोमर बोलते हैं। तो देखिएगा एक तीन एक चार दो तीन दो चार, ये डायस्टेरोमर्स हो गए। So C is the correct answer. समझ में आ गया सारे बच्चों को? क्या आप सारे बच्चों को बात समझ में आ गई है? मेरे हिसाब से आप सारे बच्चे समझ गए होंगे इसको कैसे सॉल्व किया गया है। इनांशियोमर्स पूछता तो एक दो तीन और चार, ये इनांशियोमर्स हो जाते और ये वाले डायस्टेरोमर्स हो गए। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन, खुद से वीडियो को रोकिए और ट्राई कीजिए। कर लिया? नाउ अब चेक कीजिए सॉल्यूशंस को। बोला गया है oxidation number of sulphur in oxy acids of sulphur H two S two O eight. इस ऑक्सी एसिड्स ऑफ सल्फर में ऑक्सीडेशन स्टेट सल्फर का क्या होगा, ये हमारा क्वेश्चन है। कर रहे हैं आप, कीजिए इसको खुद से सॉल्व कीजिए। आइए आपको बताएं। तो सबसे पहले तो आपके पास जो एसिड है ये है H two S two O eight. आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो इसका नाम सही सही सोच पाए होंगे और सही हुआ होगा, कमेंट करके बताइएगा। और एफर्ट कैसा लग रहा है लाइक कर दीजिएगा, शेयर और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो आइए देखिए, इसमें दो सल्फर है, एस डबल बॉन्ड इधर से लीजिए, यहां से भी लीजिए डबल बॉन्ड ओ, यहां से लीजिए ओ एच, यहां से लीजिए ओ, यहां से लीजिए ओ, यहां से एस डबल बॉन्ड ओ, यहां से ओ और यहां से ओ। देखो हो गया, एच टू हो गए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ हो गए। आप देख रहे हो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं peroxy disulphuric acid, peroxy disulphuric acid. या एक साइंटिस्ट थे प्रोफेसर हुग मार्शल, उनके नाम पे रखा गया इसका मार्शल्स एसिड, उन्हीं के नाम पे इसका नाम रखा गया है मार्शल्स एसिड। ठीक है ना, जी हाँ। अब हमसे क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया कि बताइए इसके अंदर ना सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होगा। तो आप चेक कर लो, minus two minus two minus one minus one, तो दो दो चार दो छह, तो सल्फर कितना आ गया, प्लस सिक्स में आ गया। Similarly minus two minus two minus one minus one, तो चारों तरफ दो दो चार दो छह, तो सल्फर प्लस सिक्स में आ गया। तो दोनों के दोनों सल्फर जो है इसके अंदर किसमें है, प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में है। So A is the correct answer. तो बेटा देख लो ध्यान से, ये मार्शल्स एसिड था, पेरोक्सीडाइसल्फ्यूरिक एसिड, प्लस छह इसका आ रहा है। अगर आपका सही हुआ है तो कमेंट करके बताइएगा कितने सही बने और आपको मजा किस किस सवाल में आया। ठीक है, नेक्स्ट लीजिए, तीसरा सवाल आपके स्क्रीन पर है, ये भी इनऑर्गेनिक का क्वेश्चन है, डील कीजिए इसको।
कर लिया, नाउ इट्स माय टर्न। आइए, सो बोला गया है कि which of the following does not decompose to give oxides of metal. तो इसमें से कौन ऐसा है जो गर्म करने पर मेटल का ऑक्साइड जो है ना वो नहीं देता है? दिस इज आवर क्वेश्चन, ठीक है, डज नॉट बोला गया है। तो देखो अभी बेसिक सा फंडा है कि आपको पता होगा कि ट्रांजिशन मेटल के जो नाइट्रेट्स होते हैं या आपके पास, अ, एल्कलाइन अर्थ मेटल के जो नाइट्रेट्स होते हैं सेकेंड ग्रुप वाले, आपको पता है वो गर्म करने के बाद वो NO2 गैस देते हैं, ऑक्साइड वगैरह भी बनाते हैं। लेकिन, अ, जो एल्कलाई मेटल के, अ, नाइट्रेट्स होते हैं जनरली वो गर्म करने पर NO2 गैस नहीं देते। बट इसमें एक एक्सेप्शनल केस आता है लिथियम नाइट्रेट। लिथियम का साइज बहुत छोटा होता है, छोटा साइज होने के वजह से इसकी जो पोलराइजेशन पावर होती है वो बहुत हाई होती है। तो फजान्स रूल के अकॉर्डिंग ये नाइट्रेट को या सल्फेट को या बाइसल्फेट को या कार्बोनेट को, ये जो बड़े-बड़े एनायंस होते हैं ना, इनके क्लाउड को पोलराइज्ड कर सकता है। And due to this extreme polarisation इसकी थर्मल स्टेबिलिटी बेटा कम हो जाती है और गर्म करने पर ये बड़ी सरलता के साथ, आसानी के साथ डिकम्पोज हो जाते हैं। तो देखिए लिथियम नाइट्रेट ये एक एक्सेप्शनल वे में गर्म कीजिएगा, ये Li2O बनाएगा, साथ में NO2, साथ में O2। हम बैलेंस नहीं कर रहे, रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है। मैग्नीशियम नाइट्रेट को गर्म कीजिए, ये टूट जाएगा, MgO में टूट जाएगा, NO2 में टूट जाएगा, O2 में टूट जाएगा, यहां भी ऑक्साइड आ गया। कैल्शियम नाइट्रेट है, मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, आपका स्ट्रोंटियम हो गया, आपका बेरियम हो गया, ये जो भी है ना सेकंड वाले सब टूट जाते हैं। इसको गर्म कीजिएगा तो कैल्शियम ऑक्साइड जिसको चूना बोलते हैं, NO2 और O2 आएगा, ठीक है। रूबिडियम नाइट्रेट में अपनी दाल नहीं गलने वाली है, बहुत एक्सट्रीम लेवल पे हीट करना होगा, ऑर्डिनरी कंडीशंस में रूबिडियम नाइट्रेट नहीं टूटेगा। तो जैसे कि सोडियम नाइट्रेट हो गया या आपका रूबिडियम नाइट्रेट हो गया या पोटेशियम नाइट्रेट हो गया, ये ऑर्डिनरी कंडीशंस में टूटते नहीं है। अगर हम इसको गर्म करेंगे ना तो ये ज्यादा से ज्यादा गर्म होके RbNO2 प्लस O2 बनाएगा, इससे ज्यादा आगे नहीं जाएगा। अगर हम बहुत ज्यादा इसके साथ गर्मी वर्मी डाल देंगे ना तो ये नाइट्रेट जो है वो नाइट्राइट में कन्वर्ट हो जाएगा, ऑक्सीजन में चला जाएगा। फिर अगर ड्रास्टिक कंडीशन पे जाए तब कुछ हो सकता है। तो यार सीधा सपाट रहने दो सवाल को, सवाल को बहुत तूफानी नहीं बनाते हैं कि एकदम फर्नेस में डाल के 800-900 पे गर्म कर दिए। सीधा सा मेंस लेवल का क्वेश्चन है कि किसको गर्म करेंगे तो मेटल ऑक्साइड नहीं देगा डिकम्पोज होके। तो ये चूंकि एल्कलाई मेटल का नाइट्रेट है और लिथियम नहीं है ये, तो सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीसियम ये सब जनरली गर्म करने पर ऑक्साइड में कन्वर्ट नहीं होते, ज्यादा से ज्यादा ये नाइट्राइट में चले जाते हैं। आई होप सही हुआ होगा, D is the correct answer, ठीक है। अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। नंबर 4 पे आते हैं, आ जाएं। Provide the proper IUPAC name of the compound given below. एक कंपाउंड आपको यहाँ पे गिवन है, इसका प्रॉपर आईयूपीएसी नाम आपको ढूंढना है। क्वेश्चन नंबर 4, मैं हट जा रहा हूं, आप आराम से सॉल्व कर लीजिए।
कर लिया, नाउ इट्स माय टर्न। अब देखो सबसे पहले इस कंपाउंड में ये ढूंढो कि फंक्शनल ग्रुप कौन सा है। आपने ढूंढ लिया होगा, यहाँ पर एस्टर आपको दिख रहा है, ये देखिए एस्टर दिख रहा है, दिख रहा है एस्टर, मतलब ये एक एस्टर वाला कंपाउंड है। अब एस्टर के कंपाउंड में हम क्या करते हैं, नंबरिंग इस वाले कार्बन को देंगे one two three four five six seven eight. तो पेरेंट चेन जो इसमें बना वो आठ कार्बन का बना, मतलब ऑक्ट इसके अंदर आएगा, और डबल बॉन्ड भी पांच नंबर पे लगा हुआ है। और एस्टर लिखने के लिए हम क्या करते हैं, पहले एल्काइल लिखते हैं फिर एल्केनोएट लिखते हैं। तो एल्काइल का मतलब मिथाइल हो गया, और ऑक्ट देखिए और पांच पे इन देखिए, मिथाइल ऑक्ट चार पे इन गलत है, मिथाइल ऑक्ट तीन पे इन गलत है, मिथाइल ऑक्ट तीन पे इन गलत है। देखिए मिथाइल सही नजर आ रहा है, ये रहा मिथाइल वाला पार्ट। इसके बाद आठ कार्बन के लिए आ गया ऑक्ट सही है, पांच नंबर पे डबल बॉन्ड है, फाइव इन सही है, और एक नंबर पे ओ एट है, वन पे ओ एट करेक्ट है। तो करेक्ट नेम हो गया इसका methyl oct five ene one O eight. हालांकि यहां पर ई नहीं होना चाहिए, अगर आप चेक कीजिएगा तो लॉजिकली यहां पर ई नहीं होना चाहिए क्योंकि आगे वॉवेल है तो अपन उसको हटा देंगे। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया हमारे पास, C is the correct answer. Clarity आ गई है सारे बच्चों को, methyl oct five ene one O eight, तो C is the correct answer. ठीक है, ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा सवाल है, आप इसको खुद से ट्राई कीजिए। In the following pairs which does not represent isoelectronic species, इसमें से कौन सा आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज को रिप्रेजेंट नहीं करता है। आइसो का मतलब सेम, इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब इलेक्ट्रॉन। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आप पहले पता कीजिए सेम किस किस में है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन हो गए सात हो गए और तीन माइनस है तीन ऐड कर दीजिए दस इलेक्ट्रॉन हो गए। ऑक्सीजन के आठ, दो माइनस है दो ऐड कर दीजिए दस इलेक्ट्रॉन हो गए। दस दस यहां से आपको नजर आ गए। यहां से आइए कार्बन के कितने हो गए छह, ऑक्सीजन के हो गए आठ, आठ प्लस छह कितने हो गए चौदह इलेक्ट्रॉन। यहां से आइए कार्बन के कितने हो गए छह और नाइट्रोजन के कितने हो गए सात, और एक माइनस है तो ऐड कर दीजिए तेरह प्लस एक चौदह, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। उसी तरीके से ऑक्सीजन के आठ दूना सोलह और दो माइनस ऐड कर दीजिए अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, और फ्लोरीन के नौ गुना दो कितने हो गए अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, एटीन एटीन है। बट यहाँ आइए इसमें आठ दूना सोलह प्लस एक सत्रह इलेक्ट्रॉन है, और यहाँ से चेक कीजिए आठ या सात यहाँ से छह यहाँ से तेरह और एक ऐड कर दीजिए चौदह, चौदह इलेक्ट्रॉन है। तो यहाँ पे आपके पास टोटल मिला के यहाँ पे सत्रह इलेक्ट्रॉन है, आठ ऑक्सीजन के पास हुए, दो है तो आठ दूना सोलह, एक माइनस ऐड कर दिए सत्रह, और यहाँ से कार्बन के छह, नाइट्रोजन के सात और एक ऐड कर दिए माइनस का प्लस वन, तो छह प्लस सात प्लस एक तो चौदह इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे आप क्लियर देख पा रहे हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अलग अलग हैं, तो नॉट आइसो इलेक्ट्रॉनिक, ये जो होंगे ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं होंगे। So D is the correct answer. आगे बात समझ में, टिपिकल टाइप का JEE Mains का क्वेश्चन है जो आप देखते हैं, प्रीवियस ईयर में भी आपको कई बार नजर आए होंगे, मेंस का टेस्ट सीरीज आपने दिया होगा वहां भी आपको ये दिखा होगा। क्लियर है? Moving to next question six.
ये organic chemistry से पूछा गया सवाल है, इसको आप लोग खुद से ट्राई करने की कोशिश कीजिए। कर लिया? कर लिया? आपको अगर हमारा एफर्ट पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा। मेरे इस पूरे के पूरे सिस्टम में बड़ी दिक्कत आ रही है, इसमें लैग बार बार करता है, इसीलिए हम लाइव नहीं आ पा रहे हैं। वीडियो को बना बना के ऐड करके जोड़ के एडिट करके फिर आपको देंगे, सो बहुत हेक्टिक काम है मेरे लिए। सो बट मैं लेके आ रहा हूँ, अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बोला गया है कि आइडेंटिफाई कीजिए करेक्ट एसिडिक स्ट्रेंथ को दिए गए कंपाउंड्स के लिए, ठीक है। हाँ जी, सो, आपको पता है कि अगर एक अच्छे एसिड की बात करें तो एक अच्छा एसिड वो होता है जिससे जब हम हाइड्रोजन निकाल लें तो बनने वाली जो कंजुगेट बेस है, समझ रहे हो, जब किसी एसिड से एच निकालते हो तो जो कंजुगेट बेस बनता है वो बहुत ही पुअर हो। कैसे? बाय स्टेबलाइजिंग इटसेल्फ, खुद को स्टेबल कर ले। अब चेक करो कि किस हाइड्रोजन को निकालने के बाद कंजुगेट बेस मैक्सिमम स्टेबलाइज हो जाता है। आओ देखें, अगर मैं इस एच को निकालता हूं तो नेगेटिव यहां से यहां आएगा, रेजोनेंस आगे जाएगा, ये आगे जाएगा, ये आगे जाएगा, ये आगे जाएगा। ओ माय गॉड, एक्सटेंडेड। या इधर से इधर जा सकता था, इधर से इधर जा सकता था, इधर से इधर जा सकता था। तगड़ा वाला रेजोनेंस काम कर रहा है तीन में, ठीक है। अगर मैं एक से निकालता हूं, मैं कलर चेंज करके आपको दिखा देता हूं। अगर मान लो मैं एक से निकालता लेट अस से, तो एक से निकालने के बाद नेगेटिव यहां आता, फिर ये आगे जाता, ये आगे, छोटू सा रेजोनेंस है तो एक भी अच्छा है पर उतना बढ़िया नहीं जितना बढ़िया तीन है। अगर मैं दो की बात करता हूं बेटा, तो दो में सिर्फ और सिर्फ इतना छुटकू सा रेजोनेंस काम कर रहा है, तो सबसे बेस्ट होगा तीन, तीन के बाद होगा एक और एक के बाद होगा दो। आई बात समझ में या नहीं आई? सबसे बेस्ट काम करेगा तीन, सबसे एक्सटेंडेड रेजोनेंस है। इसके बाद कर रहा होगा एक, इसमें छोटा सा रेजोनेंस है, और इसके बाद कर रहा होगा दो, जिसमें सबसे छोटकू रेजोनेंस है। तो करेक्ट आंसर हो गया three, then after one and then after आपके पास टू आ गया, तो थ्री वन टू बोले तो D is the correct answer. अगर आपका सही हुआ है तो कमेंट करके बताइएगा कितने करेक्ट हुए, ये भी बताइएगा, ठीक है। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। बड़ा प्यारा सा सवाल है, बोला गया है कि which of the following species are not linear. इसमें से कौन सी स्पीसीज है जो कि लीनियर नहीं है? हो सकता है एक हो ज्यादा हो, आइए चेक करते हैं। तो आपको कुछ बेसिक सी बॉन्डिंग पता होनी चाहिए इसके लिए। सबसे पहला I C L two minus है, आपने I C L two minus हो गया या I B R two minus हो गया या I three minus हो गया, आपने देखा होगा इन आयंस को। आप जानते हो कि ये S P three D hybridized होती है और एक्चुअली ये लीनियर मॉलिक्यूल होती है क्योंकि इसमें तीन लोन पेयर है। आप जानते हो ये रहा आयोडीन, यहां से देखो रहा सी एल, यहां से रहा सी एल, ये रहा पहला लोन पेयर, दूसरा लोन पेयर, तीसरा लोन पेयर, ठीक है, समझ रहे हो। और इसके ऊपर चार्ज कितना है, माइनस है। तो ये रहा हमारे पास स्पीसीज, ये लीनियर है, बिल्कुल लीनियर है। आप देख रहे हो S P three D hybridized है, S P three D hybridized है, है ना। ज्योमेट्री इसकी ट्राइगोनल बाई पिरामिडल है, टीबीपी ज्योमेट्री है और इसकी जो शेप है वो लीनियर है। उसी तरीके से आई थ्री माइनस है, ये रहा आई, यहां से आई, यहां से आई, एक तरफ से पहला लोन पेयर, दूसरा लोन पेयर, तीसरा लोन पेयर और यहां से आ जाओ, ये रहा माइनस, ये आई थ्री माइनस है, समझ रहे हो? तो आई थ्री माइनस भी आपके पास लीनियर है। अब आइए N three minus, N three minus, N double bond N, double bond N, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, जी हाँ ये भी हमको लीनियर नजर आ रहा है। लेकिन आप एक बात समझ लीजिए, आई थ्री माइनस लीनियर होता, आ, होता है, I C L two minus linear होता है, एन थ्री माइनस लीनियर होता है, सी टू एच टू भी लीनियर होता है, लेकिन एन थ्री माइनस में एक, एक यूनिक बात है कि एन थ्री एच जो होता है वो एंगुलर होता है, बेंट होता है। अगर इसी जगह एन थ्री एच होता ना तो ये ऐसा हो जाता, यहां से ये बेंट कर जाता, समझ रहे हो, प्लस माइनस। तो अगर इसी जगह अपन एन थ्री एच पुट कर देते तो आंसर गलत हो जाता, पर चूंकि हमारे पास सिर्फ आयन की बात की गई तो लीनियर है। C L O two is not linear, क्योंकि आपको पता है क्लोरीन के, के पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स है, सात इलेक्ट्रॉन्स है। तो देखो यहां से दो यहां से लगे, दो यहां से लगे, एक जोड़ा यहां पे है और एक यहां पे ऑड इलेक्ट्रॉन है। तो ये ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के अंदर आता है जो कि वी शेप का या बेंट शेप का होता है। तो ये बेंट या वी शेप या एंगुलर है। सो करेक्ट आंसर हमारे पास डी हो गया। बाकी के तीन के तीन लीनियर है, सिर्फ यही एक ऐसा है जो कि नॉन लीनियर स्पीसीज है। क्लियर है सबका? सही अगर हो रहा है तो आप लोग बताते जाना, ठीक है, लाइक कर देना, बता देना नीचे स्कोर कितना आया, ठीक है ना। हाँ, नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। नेक्स्ट आइए एट पे आते हैं। एक बड़ा ही खूबसूरत सा सवाल है, which of the following carbanion is least basic. Try करो, कर ली try, now it's my turn. देखो लीस्ट बेसिक बोला गया है, बोले तो सबसे कम बेसिक कौन सा है? तो सबसे कम बेसिक का क्या मतलब है, जो सबसे ज्यादा स्टेबलाइज्ड होगा वही अपने लोन पेयर को डोनेट नहीं कर पाएगा। अब चेक कर लो सबसे ज्यादा स्टेबलाइज्ड कौन है, मैं बता दे रहा हूं आपको। लीस्ट बेसिक का मतलब हो गया मोस्ट स्टेबलाइज्ड, क्योंकि जो जितना ज्यादा स्टेबलाइज्ड होगा वो अपने लोन पेयर को या नेगेटिव चार्ज को जल्दी से डोनेट ही नहीं कर पाएगा, समझ रहे हो। सो अब चेक करो, क्या यहां पर कोई स्टेबलाइजेशन है ना, क्या यहां पर कोई स्टेबलाइजेशन है ना, क्या यहां पर कोई स्टेबलाइजेशन है, हाँ, यहां पर रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। अब सोचो जो जितना कम स्टेबलाइज है वो उतना ज्यादा बेसिक है। ये बेचारा बड़े बुरे हाल में है। यहां पे देखो नेगेटिव चार्ज पे चार्ज डेंसिटी बढ़ी पड़ी है, तुरंत ही एच पॉजिटिव को कैच कर लेगा। तो सबसे ज्यादा बेसिक यहां पे अगर मैं ऑर्डर की बात करूं तो डी हो गया, इसके बाद बी हो गया, इसके बाद ए हो गया, और सबसे कम जो आपके पास आएगा वो सी आएगा, क्योंकि सी जो है वो रेजो स्टेबलाइज्ड है, बोले तो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। आती बात समझ में क्या? तो सीधी सी बात है, जो जितना ज्यादा स्टेबलाइज्ड होगा वो अपने लोन पेयर को काहे को डोनेट करेगा, और जो डोनेट ही नहीं करेगा तो वो काहे का बेस भाई। तो सी जो है इन चारों में से सबसे कम बेसिक है। क्लियर है ना? सही हो रहा है तो बताते जाइएगा। नेक्स्ट नौ पे आइए, क्वेश्चन नंबर नौ। चलिए स्क्रीन को रोकिए, वीडियो को रोकिए और खुद से सॉल्व कीजिए। कर लिया, अब मेरी, मेरी बारी। बोला गया which of the following is most acidic. कुछ इसमें नंबर दिए गए, ये वाला पहला ए है, ये वाला बी है, ये वाला सी है, ये वाला पोजीशन डी है। चारों में से सबसे ज्यादा एसिडिक कौन है? अब आपको पता है, हम पहले ही बता चुके हैं कि जो एसिडिक स्ट्रेंथ होता है, जो एसिडिक स्ट्रेंथ होता है that is directly proportional to the stability of conjugate base. मतलब हाइड्रोजन हटाने के बाद जो नेगेटिव स्पीसीज बची उसके स्टेबिलिटी को चेक कर लेना है। तो यहां से चेक करो क्या नजर आ रहा है, इसको हटाएंगे तो कोई स्टेबिलिटी है ना बाबा ना, यहां से भी ना, यहां से भी ना। पर डी को अगर हम हटाएं, बेटा ध्यान से देखो, अगर मैं डी को हटाता हूं तो मजा आ जाएगा। कैसे? यहां आएगा नेगेटिव, आएगा नेगेटिव। अब देखो यहां से जो नेगेटिव आया वो यहां जाएगा, ये यहां जाएगा, ये यहां जाएगा, क्या हो जाएगा ये रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बेटा resonance stabilize. So this is highly resonance stabilized. So simple सा फंडा है कि जब आप यहां से हटा रहे हैं तो मजा आ जा रहा है। आप इस कंपाउंड को बोलिएगा क्रोटोनल्डिहाइड। क्या बोलेंगे? क्रोटोनल्डिहाइड। आती बात समझ में? तो क्रोटोनल्डिहाइड जो है वो बहुत ही ज्यादा स्टेबल कंजुगेट बेस बना रहा है। सो ये वाले हाइड्रोजन इनके एसिडिक हैं, यहां से हटाने पर रेजोनेंस बहुत कम काम करेगा, बहुत अच्छे से एक्सटेंडेड रेजोनेंस नहीं होगा और बीच वाला कार्बन एसपी भी हो जाएगा। इसको हटाने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो करेक्ट आंसर हमारे पास डी हो गया। So D is the correct answer. Clear है? सबसे लंबा रेजोनेंस डी में ही दिख रहा है। आई होप पसंद आ रहा होगा, लाइक कर दीजिएगा और बताइएगा कितने करेक्ट हुए। नेक्स्ट नंबर दस पे आइएगा। Wow, again a beautiful question, खुद से सॉल्व कीजिए, मैं हट जा रहा हूं। कर लिया, नाउ इट्स माय टर्न. बोला गया है कि which of the following compounds has negligible enol. ये टाउटोमेरिज्म का क्वेश्चन है। जब आप स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म पढ़ते हैं तो उसमें टाउटोमेरिज्म के क्वेश्चंस बनते हैं। आपने ट्वेंटी ट्वेंटी वन में मेटामेरिज्म का क्वेश्चन देखा था JEE Mains में, तो मैंने यहाँ टाउटो डाल दिया है। तो फुल टेस्ट में स्वागत है आपका, कीजिए सॉल्व। आप कर लिए, मेरी बारी है। सबसे पहले बात करते हैं बी में। देखो बी में अगर मैं टाउटोमेरिज्म करा दूं तो यहाँ सीओ, यहाँ सीओ आ जाएगा और यहाँ पे OH आ जाएगा। अब आपको पता है ये स्पेसीज जो है वो एरोमेटिक के जैसी बिहेव करती है। ये एक एरोमेटिक स्पेसीज है। ये कहाँ से डिराइव हुई है? स्क्वेरिक एसिड से। अगर आपको थोड़ा सा जानकारी होगा तो ये स्क्वेरिक एसिड जैसा दिखता है और स्क्वेरिक एसिड एरोमेटिक होती है, हम आपको बता चुके हैं। उसी तर्ज पे हम इसको भी एरोमेटिक बोल सकते हैं, तो बहुत आसानी से बहुत अच्छे से स्टेबलाइज्ड हो जाएगी, राइट। अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये साइक्लिक वन टू डाइकीटो है। तो इसमें क्या होता है बेटा कि एक ही कीटो इनोलाइज होता है, दोनों नहीं होता है। तो यहां से एक कीटो इनोलाइज हो जाएगा, यहां से OH, यहां से डबल बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्डिंग इस तरीके से काम करेगी। रेजोनेंस और हाइड्रोजन बॉन्डिंग दोनों आ गया, मस्त है सी में।
सी में भी हो रहा है, बी में भी हो रहा है। अब आइए डी में, डी जो है ये वन थ्री, अ, कीटो कंपाउंड है, एसिटाइल एसीटोन है, यहां भी बेटा काम करेगा। देखो कैसे, यहां से आ गया OH, यहां आ गया डबल बॉन्ड, यहां आ गया CO, हाइड्रोजन बॉन्डिंग काम कर रहा है, यहां सी एच थ्री, यहां सी एच थ्री, जी हाँ मस्त काम कर रहा है। डी में भी तगड़ा काम कर रहा है, सी में भी तगड़ा काम कर रहा है, बी में भी तगड़ा काम कर रहा है, ए में भी ये नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, ये बेईमानी नहीं चलेगा। क्यों? ए में क्या हो रहा है ये देखो, ए में कुछ गोलमाल नहीं, पूरा मामला ही गोलमाल है। ये देखो यहां से OH आ गया, अब जो ये स्पेसीज आई है ये एंटी एरोमेटिक है, अगर हम इसको स्टेबल करेंगे तो आंटी नाराज हो जाएगी, ठीक है। ये एंटी एरोमेटिक है, मतलब <laughs> एंटी एरोमेटिक है, दिस इज एंटी एरोमेटिक, और anti aromatic does not exist at room temperature. समझ में आई बबुआ? सो ए वाला जो हो गया वो करेक्ट आंसर हो गया, इसका नाम मात्र का इनॉल कंटेंट पाया जाएगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, आई होप ये आपका फेवरेट क्वेश्चन में से एक होगा। नेक्स्ट लेते हैं ग्यारह, बोला गया है in the reaction between copper sulphate and potassium iodide a सफेद रंग का precipitate is formed, the precipitate has the composition. बताओ तो जी क्या कॉम्पोजिशन है इसका, जब कॉपर सल्फेट के आई के साथ रिएक्ट करेगा। हट जाए, लो हट गए, रोक लो स्क्रीन, लगा दो, भेजा, लगा दिया, आंसर आ गया। अगर तुम्हारा आंसर ए आ रहा है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, गलत है, हैं? बी आ रहा है तो भी गलत है, सी आ रहा है तो बहुत ज्यादा गलत है, बचा D, D is the correct answer. मैं समझाता कैसे तुमको, देखो सबसे पहले कॉपर सल्फेट है, अभी अपन इसमें क्या करेगा, के आई डालेगा ना, तो देखो इधर दो लगाने का, तो इधर से बनता है के टू एस ओ फोर और साथ में आता है सी यू आई टू। बता क्या ऐसा कोई कंपाउंड तुमने देखा है? मैंने तो अपने करियर में नहीं देखा ऐसा लैब में कोई कंपाउंड सी यू आई टू का है, काहे कि ये अनस्टेबल होता है, तो ये टूट जाएगा और ये बनाएगा C U two I two plus I two, balance कर दीजिएगा। इसका व्हाइट प्रेसिपिटेट आपको मिलता है, व्हाइट पीपीटी। तो सी यू टू आई टू जो कंपोजिशन निकल रही है वो ये है। कई बच्चे कॉम्प्लेक्स बना दिए होंगे, देखो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स बनाने में ना दो जबरदस्त समस्या है। पहली बात, यहाँ पे कॉपर जो है ना जी वो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, जो कि कॉपर प्लस वन में चला गया, प्लस टू में नहीं है। दिक्कत नंबर एक। दिक्कत नंबर ये कि जो कॉम्प्लेक्स जो है ना के टू सी आई ओ फोर, ये सॉल्यूबल होता है, इसका कोई प्रेसिपिटेट नहीं आता है। तो दोनों ही मामले में गलत गलत महागलत हो गया ये, इसलिए सी तो नहीं होगा, क्योंकि पहली बात तो ये एक ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन देता है, और दूसरी बात कॉपर प्लस टू में, अपने को कॉपर प्लस वन में चाहिए। C two I two is the correct answer, so D is the correct answer. मजा आ रहा है, एकदम एंजॉय कर रहे हो ना, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक एकदम मस्त एक्सप्लेन कर रहा हूं, लिखते जाना नोट करके जहां जहां गलती करते हो। एफर्ट पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी मार दीजिएगा, ठीक है। घर के सारे फोन से सब्सक्राइब कर दीजिए, सबसे देखिए। नेक्स्ट पे चलते हैं, ट्वेल्व।
ओके, इसमें बोला गया है, क्या बोला गया है वो भी देख लीजिए। यहां पर AlCl3 arrow पे है, ठीक है। Which of the following does not involve rearrangement reaction? बताओ तो, हम हट जाएं, लो हट गए, हट गए। अब ट्राई करो इसको, कर लिया कि बताओ किस रिएक्शन में इन्वॉल्व रीअरेंजमेंट का कोई नामो निशान नहीं है, जहां रीअरेंजमेंट होता ही नहीं हाय, कौन है वो? देखो सबसे पहला तो रीअरेंजमेंट का मतलब क्या होता है। देखो रीअरेंजमेंट का मतलब होता है कि जब हम किसी एटम को, किसी न्यूक्लियस को एक जगह से उठा के दूसरे जगह रख देते हैं, इसको बोलते हैं रीअरेंजमेंट। जब कोई इलेक्ट्रॉन कहीं से कहीं जाता है, थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट हो गया या पाई का क्लाउड एक जगह से दूसरी जगह स्विच हो गया, तो इसको रीअरेंजमेंट नहीं बोलते हैं, आप इसको कोई इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट बोल सकते हो। रीअरेंजमेंट होने के लिए एसेंशियल और मेन कंडीशंस है कि वहां पर कोई न्यूक्लियस या एटम जाना चाहिए एक जगह से दूसरे जगह। पहले में आते हैं, देखो ये क्या है, देखो ये अमाइड है और यहां पे क्या हो रहा है, टाउटोमेरिज्म जैसी फेनोमेना हुई है। यहां से हाइड्रोजन उठ के ऊपर चला गया और बॉन्ड नीचे आ गया, यहां एटम अपना जगह बदल रहा है, तो जी हां ये रीअरेंजमेंट है। आगे आओ, अब देखो C H three C H two C H two C H two C L, A L C L three आएगा, सी एल को ले जाएगा और चार कार्बन के बाद पॉजिटिव आएगा, फिर यहां से जो हाइड्राइड है वो माइग्रेट कर जाएगा, इसके बाद ये कार्बोकैटायन बनाएगा, फिर Cl माइनस आके लग जाएगा और ये वन क्लोरोब्यूटेन से टू क्लोरोब्यूटेन हो जाएगा। हुआ ना रीअरेंजमेंट जी? कैसे रीअरेंजमेंट हुआ ना? पहले क्लोरीन लगा हुआ था एक नंबर पे, अब एटम घूम के मार दिया दो नंबर पे, तो हो गया रीअरेंजमेंट, तो इधर भी रीअरेंजमेंट हो गया। अपने को नॉट बोला गया है, रुको तीसरे पे आओ। अब AlCl3 है, यहां कैसे रीअरेंजमेंट हुआ? देखो ये AlCl3 है, आ जाओ यहां से AlCl3 मारा, Cl स्वाहा उड़ गया, पॉजिटिव आया, ठीक है। ये कहां गया? AlCl4 माइनस बना के हट गया। अब क्या होगा, सिमिलरली वन टू हाइड्राइड शिफ्ट होगा और यहां से आइसोप्रोपाइल केटाइन बनाया, इसको अटैक करा दो, इससे क्या बन गया, इससे कुछ ऐसा बन गया। यहां से क्या रीअरेंजमेंट हुआ? हुआ ना जी, प्रोपाइल आइसोप्रोपाइल में कन्वर्ट हुआ, इसी को तो रीअरेंजमेंट बोलते हैं जी। देखो एटम यहां से यहां कूद गया, एटम एक जगह दूसरे जगह चेंज हुआ, इसी को बोलते हैं रीअरेंजमेंट। ये भी रीअरेंजमेंट है। अब बताओ इसमें कोई रीअरेंजमेंट है क्या? ना, हमको तो ना ही दिक्कत है। देखो यहाँ के सी एन है तो सी एन माइनस क्या होगा, हमला कर देगा, बी आर हट जाएगा, C S three C N K B R. ये टिपिकल सा एस एन टू रिएक्शन है बेटा जी, ये टिपिकल सा एस एन टू रिएक्शन है, इसमें no rearrangement is happening in this case. So correct answer क्या हो गया? D is the correct answer. I hope कोई डाउट नहीं रह गया होगा। मजा आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए, तेरह। ओके, इसको खुद से सॉल्व कीजिए, हम यहीं पे रुक जाते हैं।
ये लैग नहीं है। <laughs> This is not lag. Which of the following compounds has zero dipole moment? इसमें से जीरो डायपोल मोमेंट बताओ किसका है। करें ट्राई करते हैं। तो आपको पता है कि डायपोल मोमेंट जो होता है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। अब वेक्टर क्वांटिटी का क्या मतलब है, इसमें डायरेक्शन मैग्नीट्यूड दोनों हो रहा होगा, तो ले लें फिर, चलिए फिर ट्राई करें। अब देखो Cl जो है जबरदस्त खींचने वाला है, माइनस आई लगाता है, तो ये क्या करेगा, इधर से इधर खींचेगा, मैं भी खींचेगा, रिजल्टेंट ऊपर जाएगा और मैं ऑलरेडी ऊपर खींच रहा हूं। वाह बहुत बढ़िया। तो यहां तो mu is not equal to zero जी, यहां जीरो आया ही नहीं, क्योंकि यहां तो रिजल्टेंट जो हो रहा है ये बीच के वाले क्लोरीन से पास कर रहा है, तो यहां तो नहीं आया जी, यहां जीरो नहीं हुआ। ठीक है, इधर आओ, ये मैं ऊपर खींचेगा तू नीचे खींच, कर देते हैं जीरो, तो यहां से गवर्नमेंट बिक गई जी, जीरो हो गया डायपोल मोमेंट, काट कूट दिया एक दूसरे का। यहां से आओ, ये बोलेगा मैं नीचे खींचेगा तू ऊपर खींचेगा, ये इधर खींचेगा, कैंसिल नहीं हुआ, समहाउ रिजल्टेंट यहां पे कहीं पे लाई कर रहा होगा, या इसी इस इसको अगर कैंसिल कर दो तो ये वाला रिजल्टेंट जो है सीसीएल का ये जीरो होने नहीं देगा, तो mu is not equal to again zero. ठीक है, आ गए जी। अब इधर आइए, ये बोलेगा मैं खींचेगा ऊपर, मैं खींचेगा इधर, तू खींच इधर, तो डायपोल इधर से निकल जाएगा, तो mu is not equal to again zero. So क्या नजर आया, ए जो है नॉन जीरो है, सी नॉन जीरो है, डी नॉन जीरो है, बी में ही केवल जीरो है, और बोला गया जीरो किसमें होगा, तो करेक्ट आंसर है ओनली टू, ओनली सेकंड वाले में जीरो हो रहा है और किसी में नहीं हो रहा। आ रहा है समझ में, कॉन्फिडेंस आ रहा है बड़ो, ये। अब देखो ऐसा ऐसा क्वेश्चन भी हम लाएंगे आने वाले टेस्ट में जो फुल टेस्ट होंगे। OH OH में होगा या नहीं होगा, या मान लो नाइट्रो लगा देंगे तो नाइट्रो में होगा या नहीं होगा, समझ रहे हो। अगर हम यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड लगा देंगे, C triple bond C H, तो होगा या नहीं होगा, ऐसे बड़े सारे क्वेश्चंस आपके पास आएंगे। So only two is the correct answer. ठीक है, क्लियर है सबका, एकदम क्लियर है ना। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चंस पे आते हैं। इसको ट्राई करो तो पहला पहला ऐसा सवाल है जहां पे थोड़ा रंग दिखा है, एक रंगीन सवाल, ट्राई करो इसको। बोला गया है कि dipole moment of nitrogen trifluoride is less than ammonia because, रोक लो, रोक लिया, कर लिया solve, now it's my turn. So देखो NF3 में क्या होता है बेटा, बेटा जी NF3 में आपको पता है ये कुछ ऐसा दिखता है, और NH3 देखिए कुछ ऐसा दिखता है, दिखता है, हाँ जी। अब आपको पता है कि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है, रेलेवेंट लग रहा है सेशन, एकदम रेलेवेंट रखे हैं।
वो बकलोल के जैसा कुछ भी सवाल नहीं ले आए, एकदम वही सवाल लाए जो सचमुच में काम का है, जो JEE Mains में नजर आता है, ठीक है। अभी देखो फ्लोरीन जो है आपको पता है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 4.0 होती है पाउलिंग स्केल पे, हाइड्रोजन लगभग में 2.1 होती है। तो क्या हो रहा होगा जी बताओ, यहां से फ्लोरीन खींचेगा, यहां से फ्लोरीन खींचेगा, यहां से खींचेगा, और डाइपोल मोमेंट बोलेगा हम ऊपर खींचेंगे। तो देखो ऑपोजिंग है, यहां पे क्या हो रहे हैं वेक्टर्स एक दूसरे के ऑपोजिंग है। यहां से आइए लोन पेयर ऊपर ले जाएगा, ठीक है। और हाइड्रोजन और नाइट्रोजन में नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लगभग में 3 है, हाइड्रोजन की 2.1 है, तो खिंचाव ऐसे है, इसका भी खिंचाव ऐसे है, इसका भी खिंचाव ऐसे। तो यहाँ पे सपोर्टिंग वेक्टर्स हैं, कैसे वेक्टर्स हैं, सपोर्टिंग या कोऑपरेटिंग वेक्टर्स हैं। तो रिजल्टेंट अच्छा खासा बनेगा, यहाँ पे एक दूसरे को कैंसिल करने की कोशिश कर रहा है, अपोज करने की, तो यहाँ पे कम बनेगा। तो वही बोला गया है different direction of dipole moments of NH and NF bond. जी हाँ सही बात है। तो NF3 का लेस इसीलिए होता है क्योंकि NF3 में जो डायरेक्शन है वो NF का अलग है और अमोनिया में जो डायरेक्शन है वो अलग है, दोनों में डायरेक्शन अलग अलग होने के कारण D is the correct answer. अब बोलोगे बाकी भी पढ़ दीजिए, number of lone pair is greater than, अच्छा जी है, हमको बना रहे हैं, आ रहा है, कैसी बात करता है। Unshared pair of electron are not present, आ रहा है, नहीं नहीं जी गलत है। बोथ हैव डिफरेंट है, आ रहा है, नहीं ये भी गलत है, तो D is the correct answer. Clear जी, समझ में आया? तो चलो फिर अगला सवाल, चलो 15 लेते हैं। वाह, मेटलर्जी का क्वेश्चन है या डी ब्लॉक Chemistry का क्वेश्चन बोल सकते हो, ट्राई करो। Which of the following reactions will occur on heating AgNO3 at red heat? Heat लाल तप्त गर्म करने पर कौन सा ऐसा है एक्सप्रेशन जो कि सिल्वर नाइट्रेट के चेन्स को करेक्टली रिप्रेजेंट करता है? सोच लो, हम हट जाते हैं थोड़ा सा, हट गए, सोच लिया, नाउ मेरी बारी। अब देखो AgNO3 के साथ थोड़ी सी अलग ही टाइप की प्रॉब्लम है। आपको पता है जो हापा मेटल होते हैं, कौन से मेटल? हापा, पापा नहीं हापा, H से Hg, A से Ag, P से PT, A से Au, हापा हापा हापा, Hg, Ag, PT, Au। इन मेटल्स के जो भी कंपाउंड होते हैं ना, वो गर्म करने पर फाइनली मेटल में ही टूट जाते हैं। आपने इलिंघम डायग्राम में भी सुना होगा। तो AgNO3 को जब गर्म करोगे तो पहले ही आएगा Ag2O में, साथ में NO2 में, O2 में। ये फिर से रेड हॉट करने पर सिल्वर दे देगा और ऑक्सीजन छोड़ देगा, बैलेंस नहीं कर रहे। तो सिल्वर नाइट्रेट को गर्म करने पर लास्ट तक जाके Ag ही बनाता है और NO2 gas देता है, ठीक है। तो देखो पहले वाले केस में NO2 नहीं बनाया, गलत। दूसरे वाले केस में AgNO2O2 सही, तीसरे वाले केस में NO गलत, चौथे वाले केस में N2, वाह मजाक है क्या? तो B is the correct answer, ठीक है।
समझ में आई बात? So B is the correct answer. I hope clear हो गया होगा सारे बच्चे का, कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं है sir. Next okay guys, next question की तरफ आते हैं। Which of the following has lowest dipole moment? इसमें से लोएस्ट डायपोल मोमेंट किसका है? ये बहुत प्यारा सा सवाल है। अगर आप चेक कीजिएगा तो इसमें जो कॉन्सेप्ट्स लगाए गए हैं वो केमिकल बॉन्डिंग के कॉन्सेप्ट्स हैं, और ट्रस्ट मी इसके अंदर करना क्या है, आपको ओवरऑल डायपोल चेक करना है। लोएस्ट का क्या मतलब हो सकता है बेटा? लोएस्ट का मतलब हो सकता है कि किसी का डायपोल मोमेंट जीरो के बराबर हो जाए, और क्या हो सकता है? यही तो हो सकता है ना, जीरो के बराबर डायपोल मोमेंट हो जाए, इससे छोटा तो कुछ नहीं होता है। नेगेटिव में तो डायपोल मोमेंट किसी का जाएगा नहीं। आप चेक कीजिए जीरो किसका है। कॉन्सेप्ट चूंकि केमिकल बॉन्डिंग से लगाया गया है और जो चीजें यहां पे आके लगी है वो है बेंट्स रूल। वो चीज क्या आके लगी है? बेंट्स रूल आके लगी है। समझ रहे हो मेरी बात? अब बेंट्स रूल क्या बोलता है, अगर आप चेक कीजिएगा तो सारे के सारे जो फॉस्फोरस है यहाँ पे देखिए इसके आउटसाइड में पांच बॉन्ड पेयर है और लोन पेयर जीरो है, मतलब ये सारे के सारे आपके पास ट्राइगोनल बाई पिरामिडल है। और चूंकि इसमें लोन पेयर है ही नहीं तो आपको सोचना ही नहीं है, सिर्फ बॉन्ड पेयर को पुट कर लीजिए बेंट्स रूल से। बेंट रूल बेटा क्या बोलता है कि जो हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होते हैं वो कहां पे लगना पसंद करेंगे, वो एक्सियल पोजीशंस पे लगना पसंद करेंगे, और जो लो वाले होंगे वो इक्वेटोरियल पे लगना पसंद करेंगे, राइट। सो अभी चेक कीजिए, फ्लोरीन, सो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में सबसे ज्यादा फ्लोरीन है, फिर क्लोरीन है, फिर ब्रोमीन है, फिर आयोडीन है। आयोडीन तो है ही नहीं किसी में। तो आइए P F three B R two की बात करें तो ये रहा फॉस्फोरस, ठीक है। अभी आइए, अभी आपके पास क्या है, फ्लोरीन और ब्रोमीन है। तो अपन क्या कर रहे होंगे, हम फ्लोरीन को यहां पुट कर दिए, पहला फ्लोरीन दूसरा फ्लोरीन, ठीक है। यहां बचा एक फ्लोरीन और देखिए Br और Br, क्योंकि हम दो ही एक्सियल पे पुट कर सकते थे ना, तो ये आ गया। अब आइए PF4, तो यहां से रहा एक F, यहां से रहेगा एक F, यहां से रहा एक F, यहां से रहा एक F और यहां से रहा Br, क्योंकि हम मैक्सिमम हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव फ्लोरीन है उसको ऊपर पुट कर दिए और तो कुछ कर नहीं सकते थे। यहां पे आइए तो यहां से रहा फ्लोरीन ऊपर की तरफ चला गया, बच गए Br, Br यहां है, Br यहां है, Br यहां है, तो ये रहा। अब आइए PCl3 Br2, तो इसमें देखिए Cl ऊपर चला गया, Br कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये यहां आ जाएगा, ठीक है। अच्छा एक Cl और है तो तीन Cl हो गए, राइट। अब चेक करते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अपने को क्या इजाजत देती है, डायपोल किधर खींचती है। तो देखिए फ्लोरीन सबसे ज्यादा है तो ये ऊपर की तरफ खींचेगा, ये नीचे की तरफ खींचेगा, काट खाया एक दूसरे को। इधर से देखिए फ्लोरीन गया, यहां से देखिए ब्रोमीन, ब्रोमीन, रिजल्टेंट इधर से आया। चूंकि जो रिजल्टेंट है Br Br का वो दो अलग एटम्स का रिजल्टेंट है। PBr का जो डायपोल होगा और PF का जो डायपोल होगा ऑब्वियस सी बात है अलग-अलग तरीके के होंगे, तो काटेंगे तो नहीं, कैंसिल तो कर नहीं पाएंगे। So mu is not equal to zero यहां पे आएगा, राइट। यहां ये सिमिलरली देखिए ये फ्लोरीन और ये फ्लोरीन कैंसिल आउट है, यहां से जो डायपोल है वो वाला और यहाँ से यहाँ से जो डायपोल है, ये दोनों ना अलग अलग डायपोल होंगे। एफ एफ का रिजल्टेंट अलग है, पी बी आर का अलग है। तो अगेन यहाँ से mu is not equal to zero आएगा। यहाँ देखिए बी आर इधर खींचा, इधर खींचा, इधर खींचा, इधर से रिजल्टेंट जीरो, ये ऊपर, ये नीचे जीरो। आपको पता है ना वेक्टर में ऐसे करके वेक्टर्स जो होते हैं तो म्यू जीरो आ जाता है। तो यहाँ पे जीरो हो गया आपका डायपोल। यहां से आइए, ये ऊपर है, ये नीचे है, कैंसिल आउट, ये इधर गया, ये देखिए इधर है, ये इधर है, रिजल्टेंट इधर है, तो mu is equal to not zero हो गया, बिकॉज जो रिजल्टेंट है ऊपर नीचे का तो जीरो हो गया रिजल्टेंट, पर इधर वाला और इधर वाला ये दोनों अलग अलग क्वांटिटी मैग्नीट्यूड के वेक्टर्स हैं, इसलिए कैंसिल नहीं हो पाया। तो डी में ना नॉट इक्वल टू जीरो है, सी में इज इक्वल टू जीरो है, बी में is not equal to zero है, ए में is not equal to zero है। So C is the correct answer. I hope clear हो गया होगा। क्लियर हो गया तो अभी का भी लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट बोला गया है कि in which of the following molecule the intermolecular forces are of induced dipole type. किसमें से इंड्यूस्ड डायपोल टाइप का आपको नजर आता है? बड़ा ही खूबसूरत सा सवाल है, ठीक है। तो पहले चेक करते हैं सी एस थ्री ओ एच। आप देखो सी एस थ्री ओ एच में क्या नजर आता है, ये रहा सी एस थ्री, ये रहा ओ, ये रहा एच, लोन पेयर इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से। यहां पे काम क्या कर रहा है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग। यहां पे काम कर रहा है एच बॉन्डिंग। हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहां पे बहुत तगड़ी काम कर रही है। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग एक तरह का स्ट्रॉन्ग डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है। ये एक तरह का स्ट्रॉन्ग डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है, ठीक है। सी टू एफ टू में आते हैं तो ये रहा सी ट्रिपल बॉन्ड एफ, ये भी रहा एफ, फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, del minus, del minus, del plus, del plus. यहां पर भी बन रहा है डायपोल, तो दूसरे मॉलिक्यूल के साथ ये क्या लगा रहा होगा? डायपोल डायपोल इंटरेक्शन। तो ये भी गाइज आपका नहीं काम करेगा। एच सी एल, यार ये तो सबको पता है, एच सी एल, सी एल पे डेल माइनस है, एच पे डेल प्लस है, यहां पर भी बना डायपोल, तो डायपोल डायपोल इंटरेक्शंस। तो डी फेल हो गया, सी फेल हो गया, बी फेल हो गया। But guys chlorine is very interesting. आप जानते हो जो हैलोजन्स होते हैं या जो नोबल गैसेस होते हैं या जो नाइट्रोजन्स होते हैं, इसके अंदर क्या होता है आपको पता है। जैसे कि मान लीजिए एक मॉलिक्यूल यहाँ है और मान लीजिए कि दूसरा मॉलिक्यूल इस तरीके से, यहाँ Cl है, यहाँ Cl है, यहाँ Cl, यहाँ Cl है। तो मान लो किसी टाइम यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ज्यादा आया, डेल माइनस डेल प्लस, तो इसको रिपेल करके यहाँ पर इंड्यूस्ड बनेगा डेल प्लस, यहाँ से डेल माइनस। तो यहाँ पे जो काम करेगा वो इंड्यूस्ड डायपोल डायपोल मोमेंट काम कर रहा होगा। आ रही है बात समझ में? जी हाँ, this is the correct answer. Actually induced dipole dipole moment A में काम कर रहा है, बाकी सब में परमानेंट डायपोल डायपोल टाइप काम कर रहा है। क्लियर है? सही हो रहा है तो बस एंजॉय करते जाइए, कमेंट कर दीजिएगा कितने सही हुए जी, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए। बोला गया the decreasing order of basic strength is. अब देखो, अब पहले इसको खुद से सॉल्व करो, कर लिए, अब मैं बना रहा हूं, ठीक है। इंटरेस्ट बना के रखिएगा, चैलेंज के जैसा लीजिए, पढ़ाई है तो मजा आना चाहिए आपको चीजों में। तो बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा बेटा किसकी होती है?
उसकी होती है जो लोन पेयर को बड़े आसानी के साथ डोनेट करवा पाए, जो डोनेट कराने में बहुत ज्यादा कैपेबल होता है। सो, अगर मैं यहां से बात करता हूं तो यहां से लोन पेयर आएगा इधर और ये इधर आया, तो यहां देखो चार पे सबसे ज्यादा चार्ज डेंसिटी है। थोड़ा सा आप समझ लो आ, मिनी क्या बोला जाए, मिनी ग्वाइनिडीन टाइप है, एसिटिमिडीन टाइप दिख रहा है, छोटा सा इमिडीन टाइप है। तो यहां से ये आके इधर से आपको लोन पर चार्ज डेंसिटी बढ़ा रहा है, तो यहां पर मैक्सिमम चार्ज डेंसिटी है, सबसे ज्यादा चार्ज डेंसिटी आपको चार पे नजर आ रही है। अब देखो, अब बताओ इसके बाद लोकलाइज कहां पे नजर आ रहा है, बाकी तो सब डीलोकलाइज्ड है, एक एक पे लोकलाइज्ड नजर आ रहा है। ये जो है ये यहां से लोकलाइज्ड है। सो हमारा सबसे पहले आ जाएगा चार, चार के बाद आएगा एक, तो सबसे पहले हो गया चार, चार के बाद आ गया एक। अच्छा अब चेक करो पांच में, तीन में और दो में, तो देखो पांच में एक छोटे से रेजोनेंस में व्यस्त है, तो छोटा सा रेजोनेंस है तो अच्छी बात है, ज्यादा नुकसान नहीं पहुंच रहा है। यहां पे लोन पेयर कुछ ज्यादा ही घूम गया, तो यहां पे डिस्ट्रक्शंस कुछ ज्यादा ही हो गया, लोन पेयर की बर्बादी हो गई है तीन में, तो तीन इसके बाद आएगा। अगर हम दो की बात करें तो दो तो पूरी तरीके से खत्म हो चुका है, बिकॉज यहां पे आप देख पाएंगे जब रेजोनेंस होगा तो लोन पेयर पूरी तरीके से एरोमेटाइज्ड हो जा रहा है, एरोमेटिक में जा रहा है सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन। सो दो, सो करेक्ट आंसर क्या हुआ, चार एक पांच तीन दो, चार एक पांच तीन दो, B is the correct answer. Clear है सबका, सही हो रहा है सबका बेटा? कमेंट करके बताते जाइएगा जिसका जिसका सही हो रहा है। आई होप आप एंजॉय कर रहे होंगे सेशंस को, लाइक कर दीजिएगा, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट, अब बोला गया है कि इनोल परसेंटेज जो है वो एसिटाइल एसीटोन का मैक्सिमम किसमें होगा। देखो अब समझाते हैं आपको। देखो सीधा सा फंडा है कि कीटो और इनॉल में से अगर नॉर्मल केस में मैं बात करूं तो इनॉल्स जो होते हैं वो लेस स्टेबल होते हैं कीटो के कंपैरिजन में बिकॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। लेकिन सुनो मेरी बात, लेकिन अगर वन थ्री डाई कीटो कंपाउंड हो जैसे एसिटाइल एसीटोन हो, तो इनका जो इनॉल कंटेंट होता है ना, ये इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग अगर बना ले और कीटो को अगर किसी भी तरह की एच बॉन्डिंग ना मिले तो वहां पे इनॉल डोमिनेट करता है। मतलब मैं क्या बोल रहा हूं, तुमको लग रहा है थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया। देखो जनरली क्या होता है कि अगर आप पानी वानी में छोड़ देंगे ना तो बड़ा स्टेबल है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग से स्टेबलाइज हो जाएगा, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन से स्टेबलाइज हो जाएगा। कैसे? इसके चारों तरफ आके पानी इसको घेर लेंगे, समझना। जब इसको हम छोड़ देंगे ना वाटर में तो इसके चारों तरफ आके ढेर सारे वाटर यहाँ पे आके घिर जाएंगे, ठीक है, है ना, समझ रहे हो, और स्टेबिलिटी इसकी बढ़ा देंगे। लेकिन गाइज ये मामला ना नॉर्मल हेक्सेन या पैराफिन जैसे मीडिया में अलग हो जाता है। बोलोगे कैसे? देखो जब ये हेक्सेन में जाएगा ना तो ये कुछ कर नहीं पाएगा, नॉर्मल हेक्सेन में कोई इंटरेक्शन नहीं कर पाएगा, तो इसके साथ नो इंटरेक्शन जैसे पानी में हो रही थी उस तरह की इंटरेक्शंस यहां पे आपको नहीं दिखेगी। समझ में आई बात? लेकिन अगर आप बात कीजिएगा इस वाले केस में, कहां वाले केस में, जब इसका इनॉल बना देंगे तो देखो ये कुछ ऐसा हो रहा होगा, यहां से आएगा OH, यहां से आएगा CO, इसके साथ यहां से हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई। आई बात समझ में? यहां से क्या हो गई, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई और ये स्टेबलाइज हो गया। तो देखो जब हम पानी जैसे मीडिया को हटा के हेक्सेन जैसा मीडिया रख देंगे तो वन थ्री कीटो को कोई एडवांटेज नहीं मिल पाएगा, लेकिन इसके इनोलिक फॉर्म को एडवांटेज मिलेगा, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा। तो नॉर्मल हेक्सेन में ना मैक्सिमम हो रहा होगा कौन सा, इनॉल वाला। पानी में समस्या है, लिक्विड स्टेट में प्रॉब्लम है, मिथाइल साइनाइड में भी डायपोल इंटरेक्शन है, दिक्कत है। So only and only correct answer is hexane. ठीक है, मैंने परसेंटेज के साथ आपको एक्सप्लेन कर रखा है, सही हुआ होगा। नेक्स्ट पे चलिए, इसमें बोला गया है which of the following statement is not correct. इसमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो करेक्ट नहीं है? तो आप लोग पहले इसको खुद से सॉल्व कीजिए, मैं थोड़ा साइड हट गया, आप लोग इसको रोक के खुद से सॉल्व कीजिए। कर लिया। अब आइए, सबसे पहले बोला गया है कि C S three C S two is less stable than this, एकदम सही बात है, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, इसमें यहां से बैक बॉन्डिंग काम कर रही है, बैक बॉन्डिंग की वजह से ये बहुत स्टेबल हो जाएगा। नॉट करेक्ट बोला गया था, लेस स्टेबल, ये तो करेक्ट है। फिर आ जाइए, fumaric acid is weak acid than maleic acid, तो मतलब हम पहले वाले हाइड्रोजन की बात कर रहे हैं, पी के ए वन की बात कर रहे हैं। फ्यूमेरिक एसिड इसको बोलते हैं, C double bond O O H, C double bond O O H, ठीक है, ये रहा फ्यूमेरिक एसिड, और इसका जो ट्रांस सिस वर्जन होगा ये वाला, C double bond O O H, C double bond O O H, ये हमारा मैलिक एसिड है। समझ रहे हो मेरी बात? हाँ, तो अब इसमें से स्ट्रॉन्ग एसिड कौन होगा, ये वाला स्ट्रॉन्ग होगा। तो जब इससे H प्लस निकालोगे ना तो यहां से सी ओ ओ माइनस आएगा, यहां से सी ओ ओ और H है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग काम कर ले रहा होगा। समझ रहे हो मेरी बात? यहां से H बॉन्डिंग आपके पास आ जा रहा होगा, यहां से नहीं आएगा। तो मैलिक और फ्यूमेरिक में अब बताइए स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा हो गया, मैलिक एसिड हो गया पी के ए वन के लिए। अब जन हम अपनी मर्जी से पी के ए टू क्यों ले ले भाई, पहला वाला हाइड्रोजन ही चेक करेंगे। तो चूंकि इससे हाइड्रोजन हटाने के बाद मैलिक एसिड हाइड्रोजन बॉन्डिंग से स्टेबलाइज हो गया, फ्यूमेरिक में वो स्टेबलाइजेशन नहीं आ पाया। तो fumaric acid is weak acid than maleic acid, जी हाँ करेक्ट बात है। Cis alkene have lower boiling point than trans, आ जाओ चेक कर लें, जैसे एग्जांपल के तौर पे ये रहा सिस टू ब्यूटीन, ये रहा ट्रांस टू ब्यूटीन। अब देखो सिस टू ब्यूटीन में क्या हो रहा होगा, ये इधर से डायपोल, ये इधर से डायपोल, रिजल्टेंट डायपोल बीच से, यहां वाला डायपोल ऐसे गया, यहां वाला डायपोल ऐसे गया, तो म्यू इज इक्वल टू यहां जीरो हो गया, यहां mu is not equal to zero हो गया। तो सिस फॉर्म में क्या काम करेगा, डायपोल जीरो नहीं होने के वजह से यहां पे काम कर रहा होगा डायपोल डायपोल इंटरैक्शन, और इस डायपोल डायपोल इंटरैक्शंस के वजह से इसका बॉइलिंग पॉइंट जो होगा वो हाई होगा। तो चूंकि सिस वाले फॉर्म जनरली पोलर होते हैं, पोलर होने के वजह से सिस वाले फॉर्म का बॉइलिंग पॉइंट मोर होता है, और इसने क्या लिखा है, लोअर बॉइलिंग पॉइंट, तो भाई ने गलती कर दिया, C is wrong.
Two methyl propene is more stable than propene. अब टू मिथाइल प्रोपीन क्या हुआ, ये रहा प्रोपीन, ये टू मिथाइल प्रोपीन और ये रहा नॉर्मल प्रोपीन। इसमें तीन तीन छह अल्फा हाइड्रोजन है, इसमें तीन अल्फा हाइड्रोजन है, ये जीत गया। तो ये वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट है। So C is the wrong statement. Cis alkenes have lower boiling point than trans isomers. I hope clarity आ गई होगी तुम सारे बच्चों को, ठीक है। अगर पसंद आया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना कितने तुम्हारे आज सही हुए हैं। नोट करते जाना, लिखते जाना, नोट्स बनाते जाना, ठीक है। नेक्स्ट बोला गया which of the following hydride is covalent. इसमें से कौन सा हाइड्राइड कोवेलेंट होता है? आपको पता है दो तरह के हाइड्राइड होते हैं, आयनिक हाइड्राइड, कोवेलेंट हाइड्राइड, एक तीसरा भी होता है जो जरूरी नहीं है मेंस में आएगा। तो ये दो तरह के हाइड्राइड्स है। अब कैल्शियम हाइड्राइड की बात करते हैं, आपको पता है ये सी ए टू प्लस और टू एच माइनस, ये पूरी तरीके से आयनिक है। अब आ जाओ M G H two, M G H two N A H और के एच है, यहां पे थोड़ा मामला गंभीर है। एम जी एच टू पे लास्ट में आएंगे। अगर एन ए एच की बात करेंगे N A plus H minus और के एच की बात करेंगे के प्लस एच माइनस। तुमको पता है कि generally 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 general sense में बात करें तो जो बहुत इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल्स होते हैं उन सब के हाइड्राइड्स जो होते हैं वो आयनिक होते हैं। तो मैग्नीशियम हाइड्राइड में ऐसा नहीं होता है, मैग्नीशियम हाइड्राइड बहुत ही ज्यादा कोवलेंट कैरेक्टर को रखता है। एंड रीजन आपको पता है एम जी टू प्लस का काफी छोटा साइज, एम जी टू प्लस का स्मॉल साइज होने के वजह से ये ऐसा हो पाता है। इसमें काफी हद तक कोवेलेंट कैरेक्टर डोमिनेट कर जाता है। तो इसमें से जो कोवेलेंट हाइड्राइड है वो एम जी एच टू है। अच्छा, इसके अलावा आप सुन लीजिएगा, अगर आप बात कीजिएगा बी ई एच टू में तो बी ई एच टू भी आपको कोवलेंट दिखता है, एम जी एच टू भी कोवलेंट दिखता है, कैल्शियम हाइड्राइड आयनिक है, ठीक है ना, स्ट्रोंटियम हाइड्राइड आयनिक है और बेरियम हाइड्राइड ये भी आयनिक है। ये तीनों आयनिक है, पर बेरिलियम हो गया या मैग्नीशियम हो गया, इसमें कोवलेंट डोमिनेंट करता है। सो करेक्ट आंसर है बी आपका हो गया। आप ऑप्शंस एलिमिनेट भी कर सकते थे, सोडियम पोटेशियम तो आयनिक करेंगे ही करेंगे, बचे मैग्नीशियम और कैल्शियम। कैल्शियम नीचे है तो ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव और मैग्नीशियम ऊपर है तो कम इलेक्ट्रोपॉजिटिव, तो ऑब्वियसली बात बचा मैग्नीशियम ही आएगा आंसर। समझ रहे हो, लॉजिक से भी कर सकते हो और ऑप्शंस एलिमिनेट भी कर सकते थे, ठीक है। एंजॉय कर रहे हो ना। नेक्स्ट चलिए, बोला गया है कि which of the following is most acidic, that is a very interesting question. ये बड़ा ही कमाल का सवाल है कि इसमें से सबसे ज्यादा एसिडिक कौन है। तो देखो एसिडिक जो है वो फिनॉल फिनॉक्साइड आयन की स्टेबिलिटी पर डिपेंड करता है। ये रहा फिनॉल, हम क्या करेंगे इससे H plus निकालेंगे तो क्या बन रहा होगा बेटा, फिनॉक्साइड आयन। अब फिनॉक्साइड आयन स्टेबलाइज हो जाए तो ऑब्वियस सी बात है एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। तो देखो पहला वाला नॉर्मल केस है, अगर हम बी में बात करते हैं, यहाँ दिक्कत है, क्या दिक्कत है, यहाँ से लोन पेयर इधर से आके प्लस एम लगा रहा है, पॉजिटिव मेसोमेरिक इफेक्ट, इससे चार्ज डेंसिटी बढ़ रही है। यहां से भी देखो ओ सी एस थ्री क्या कर रहा है, इधर से आके प्लस एम लगा रहा है, इससे भी चार्ज डेंसिटी बढ़ रही है। लेकिन सी में बात करेंगे तो सी में क्या है कि ये ग्रुप और ये ग्रुप एक दूसरे के मेटा पोजीशंस पे, मेटा पोजीशंस पे होने के वजह से ये एक दूसरे पर प्लस एम नहीं लगा पाते। क्योंकि आप ऐसे समझो कि अगर मैं इस हाइड्रोजन को हटा दूं, लेटस से थोड़ी देर के लिए मान लो कि मैं इसको हटा दूं, माइनस आया, हाँ, और यहाँ ओ सी एस थ्री है। अब देखो जब यहां से आप रेजोनेंस कराओगे तो ये अंदर आएगा, नेगेटिव यहां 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 आएगा, नेगेटिव इस पोजीशन पे ओ सी एस थ्री के बाजू में नहीं आएगा। इसके वजह से ओ सी एस थ्री यहाँ पे प्लस एम बोलो या प्लस आर बोलो वो नहीं लगा पाएगा, केवल यहाँ पे ओ सी एस थ्री का हल्का सा माइनस आई काम करेगा। इसीलिए आप देखोगे फिनॉल से भी ज्यादा एसिडिक जो होता है वो आपका मेटामिथॉक्सीफिनॉल होता है, है ना। अगर आप बात कीजिएगा फिनॉल जहां 9.95 के आसपास होती है, आपका मेटामिथॉक्सीफिनॉल 9.85 के आसपास का होता है, तो हल्का सा ज्यादा एसिडिक होता है मेटामिथॉक्सीफिनॉल। ठीक है, चलिए सही हुआ होगा। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छा लग रहा है, नई नई चीजें आप सीख रहे हैं तो लाइक कर दीजिएगा, अगर आप नई नई चीजें सीख रहे हैं तो। ठीक है, नेक्स्ट बोला गया है which of the following is optically active, इसमें से ऑप्टिकली एक्टिव कौन सा है? बड़ा प्यारा सा सवाल है, आओ देखें। सबसे पहली चीज तो ये एलीन के एग्जाम्पल है, और अगर आप चेक कीजिएगा, आपको हम बता चुके हैं डिटेल में कि अगर हमारे पास ए बी ए बी कुछ ऐसा हो जिसमें even number of pi bond हो, कितने पाई बॉन्ड हो, even number of pi bonds, अगर हमारे पास even number of pi bonds होंगे तो वो क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। और अगर हमारे पास odd number of pi bond हो, ठीक है, देखो एक पाई, दो पाई, तीन पाई, अगर हमारे पास odd number of pi bonds हो एलीन्स में तो ये क्या हो जाता है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करता है। तो ऑड में पाया जाता है जीआई, आप लिख लो कहीं पे, ऑड में पाया जाता है जीआई और इवन में पाया जाता है ओआई। जीआई मतलब ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म एंड ओआई मतलब ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। अब देखो आप बोलोगे तो सर जी तो सब में इवन ही दिख रहा है, रुको भाई, यहाँ ग्रुप तो दोनों का दोनों सीएल है ना, तो यहाँ पे तो सिमेट्री आ गई, प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई, तो नहीं काम करेगा, दोनों ग्रुप तो अलग अलग होने चाहिए ना जी, थोड़े ए, ए बी ए बी थे ना, ए ए थोड़ी ना थे, तो गलत हो गया पहला। दूसरे में आ जाओ, फिर से देखो सी एल सी एल है, फिर से प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई, फिर से गलत हो गया। सी में आ जाओ, फिर से सी एल सी एल है, फिर से प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई, तो फिर से गलत हो गया। अब डी में आ जाओ, हाँ ये हुई ना बात, यहां देखो सी एल है, यहां एच है, यहां सी एच थ्री है, यहां सी एल है, यहां प्लेन ऑफ सिमेट्री अवेलेबल नहीं है, so D is the correct answer. इसमें even number of pi bonds भी हैं और साथ ही साथ अलग-अलग तरह के ग्रुप्स लगे हैं, जिसके वजह से प्लेन ऑफ सिमेट्री अवेलेबल नहीं है बेटा, so D is the correct answer. समझ में आ रही है बात? बड़ी मेहनत से लाया हूं यार, इस वीडियोस को लाइक करना, शेयर भी करना, दोस्तों तक सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है, और कमेंट करके बताना कितने सही हुए।
ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। बोला गया which of the following nitride is not formed, कौन सा नाइट्राइड बनता ही नहीं है। ठीक है, बड़ा कूल सा सवाल है, सिंपल सा क्वेश्चन है, पीरियोडिक टेबल और केमिकल बॉन्डिंग का मिक्सचर है, इसमें से कौन सा नाइट्राइड बनेगा ही नहीं। तो देखो जनरली क्या होता है, जो अर्थ मेटल के नाइट्राइड्स होते हैं ना, वो बड़ी आसानी के साथ बन जाते हैं। किसके? अर्थ मेटल के नाइट्राइड्स। इसके अलावा आप अगर देखिएगा तो वो नाइट्राइड्स जहां पे आपका ट्रांजिशन मेटल आता है या कई बार लेंथेनाइड्स भी आते हैं, वहां पर भी लेंथेनाइड्स के भी आप नाइट्राइड्स और कार्बाइड्स देख सकते हो। लेकिन जो एल्कलाई मेटल्स होते हैं उसमें लिथियम को अगर आप छोड़ दीजिएगा तो बाकी नाइट्राइड्स नहीं बना रहे होते हैं, right. Sodium nitride, potassium nitride, ये सब नहीं होता। तो लिथियम नाइट्राइड देखिए यहां से छोटा साइज होने की वजह से यहां पर कोवलेंट करेक्टर बिल्डअप हो पाता है और ये लिथियम नाइट्राइड आपका बन जाएगा। लिथियम नाइट्रोजन से रिएक्ट करता है, मैग्नीशियम भी रिएक्ट करता है, ये सब रिएक्ट करता है, ठीक है, कैल्शियम भी रिएक्ट करता है, स्ट्रोंटियम भी रिएक्ट करता है, पर सोडियम नाइट्राइड जो होता है वो नहीं पाया जाता है। ठीक है, आप कंफ्यूज मत होइएगा, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर हम तो देखे थे पाया जाता है, वो NaN3 था, इसको बोलते हैं सोडियम अजाइड, इसको बोला जाता है सोडियम अजाइड, ये नहीं है सोडियम नाइट्राइड, सोडियम नाइट्राइड ही है। सोडियम नाइट्राइड, पोटेशियम नाइट्राइड ये सब एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ये सब नहीं बनते। ठीक है, नेक्स्ट पे आइएगा। अब आइए अगला आपके पास बोला गया हाइड्रोजन फॉर्म करता है कोवलेंट हाइड्राइड किसके साथ। एक और इनऑर्गेनिक का सवाल, बड़ा ही कमाल का क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन जो है किसके साथ कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा होता है। तो मैं आपको समझा देता हूं, हाइड्रोजन जो होता है सोडियम के साथ अगर हम बात करें तो सोडियम हाइड्राइड बनाएगा, और सोडियम हाइड्राइड एक आयनिक कंपाउंड है, Na plus H minus, ठीक है। S के साथ ये कोवेलेंट कंपाउंड बनाता है हाइड्रोजन सल्फाइड, जो कि इस तरीके का पाया जाता है, ठीक है जी हाँ, दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर, ये कोवेलेंट है, ये कोवेलेंट कंपाउंड है, ठीक है। आगे आओ, आयरन के साथ अगर बात करेंगे तो आयरन हाइड्राइड जो है ये भी समहाउ आयनिक कैरेक्टर रखता है, कैल्शियम हाइड्राइड ये भी आपका आयनिक कैरेक्टर रखता है। सो बच गया हमारे पास केवल और केवल सल्फर। सल्फर ही हमारे पास एक ऐसा है जो कि कोवलेंट हाइड्राइड बनाएगा। ना सिर्फ सल्फर, सल्फर हो गए, कार्बन हो गए, फास्फोरस हो गए, हेलोजन हो गए, ठीक है, ऑक्सीजन हो गए, इन सब के साथ आपको कोवेलेंट कंपाउंड ही जनरली देखने को ऑब्जर्व होता है। गाइस बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आपको हम देना चाहेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। क्या आपको पता होगा, आपके पास 30 से कितने तारीख से, 30 से, 30 तारीख से, यहां पे डेट गलत लिखा हुआ है, ये जो डेट है 30 है, 30, 30 से आपके पास हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है, क्विक कॉन्सेप्ट रिवीजन बैच। इसके अंदर आप देख लीजिए इतने बड़े-बड़े दिग्गज टीचर आपको मिल जाते हैं, और आपके गुरुजी तो इधर चमक ही रहे हैं, आपको पता है। मैं यहाँ पे आपको ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों पढ़ा रहा हूं इस बार। मॉर्निंग में क्लास होगी, जबरदस्त क्लास होगी, क्विक कॉन्सेप्चुअल रिवीजन होगा, कंप्लीट पीवाईक्यू सेशन होगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग होगा। आप इस नंबर पे कॉल करके डिटेल जानकारी ले सकते हैं। और जब भी प्लस पे आए, कोड हमारा जिंदाबाद है IITian explains, आप इसका यूज करें। यहां पे आपको कंप्लीट सिलेबस कवर कराया जाएगा, जहां पे छोटे छोटे शॉर्ट थियरीज होंगे और साथ ही साथ प्रॉब्लम्स होंगे। पूरा फिजिक्स, पूरा chemistry और पूरा मैथमेटिक्स। ये बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है। प्लस की दुनिया कैसी है उससे पूछना जो प्लस पे ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, राइट। आप लोग जरूर आइए, बहुत बढ़िया बढ़िया ये सब Courses आपके पास हैं, क्लासेस आपके पास है, ठीक है। अच्छा, अब एक बात आपको और बता दूं, अभी राइट now आप लोग अगर चाहते हैं कि आप कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें तो Unacademy का लाइट ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे all India online test series है AIOTS, जहां पे आपको मार्क्स और परसेंटाइल भी पता चलता चला जाता है। यहाँ पर आप 23 टेस्ट दे सकते हैं IIT JEE 22 के लिए, 48 टेस्ट 2023 के लिए है और ये स्टार्ट होता है जस्ट ट्रिपल नाइन से। सो बड़ा ही कमाल का ये ऑफर है, बड़ा ही कमाल का ऑफर है, आप लोग जरूर इसको एक बार चेकआउट कीजिए। और ये बैच तो मैंने आपको बता ही दिया, ये बैच कितना जबरदस्त बैच है। तो आप लोग किसी भी तरह का लेट ना करें, अगर प्लस पे आना चाहते हैं तो जरूर आइए, बस इस पे कॉल करके आप जान सकते हैं। आप मेरा नाम लीजिएगा, आपको सारी जानकारी वहां बता दी जाएगी सर कैसे पढ़ाएंगे, क्या क्या पढ़ाएंगे। मेक श्योर आप इस बैच में जरूर से जरूर आइए, मस्ट ऑफ मस्ट, ठीक है। तो इस बैच में सारे के सारे बच्चे प्रेजेंट चाहिए मेरे को। कोड हमारा IITian explains है, ठीक है। बहुत मजा आएगा, एंजॉय कीजिएगा आप इन बैचेस को। यहाँ हम पूरा ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कवर कराएंगे और आप लोग जरूर बताइएगा Session आपको कैसा लगा। आपसे मुलाकात होती है, मैं फिर से बोलूंगा आप लोग कमेंट में नीचे लिख दीजिएगा आपके कितने नंबर आए। मैंने लास्ट टाइम पढ़ा था, मुझे बहुत अच्छा लगा, सब अलग अलग बता रहे थे कि इतने इतने करेक्ट हुए, और शेयर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों तक, ठीक है। मुलाकात आपसे होती है, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए और मचाते रहिए, ठीक है। Thank you very much and bye bye.